So hey guys welcome and welcome back to my channel my name is Anamika. आज uh, मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी चिकन कोफ्ता। मैं कैसे बनाती हूँ अपने स्टाइल में। मैंने यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो देखे, उसमें अलग अलग चीज़ डाले जा रहे थे जो हमारे पास नहीं होते हैं और मेरे पास भी नहीं थे, like bread crumbs and corn starch. I don't know उसको क्या बोलते हैं, इसी टाइप में कुछ वर्ड यूज़ किया गया था। सो, मैं चिकन खा खा के बोर नहीं हुई हूँ। चिकन मुझे बहुत पसंद है और लड़की लोग को ज़्यादा चिकन पसंद होता है, ऐसा मैं जहाँ तक जानती हूँ कि लड़कियों लोग को ज़्यादा चिकन अच्छा लगता है। मुझे भी बहुत पसंद है चिकन खाना। तो मैं इस बार चिकन कोफ्ता बनाऊँगी, तो मैं देखती हूँ कैसे बनाती हूँ। चलिए देखते हैं कैसे बनाती हूँ मैं, और I hope कि बहुत अच्छा लगेगा आ, बना के। और आपको अच्छा लगेगा वीडियो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा क्योंकि बिल्कुल फ्री है। So let's get start the video.
Chicken kofta बनाने के लिए मैं यहाँ पे 300 ग्राम चिकन ली हूँ। इसको छोटे छोटे पीस में कटवा ली हूँ और इसको चॉपर में चॉप कर लूँगी। आप चाहे तो इसे मिक्सर में पीस ले, चॉपर में इतना ही बारीक होगा, इससे ज़्यादा नहीं, मिक्सर में इससे और ज़्यादा हो जाएगा। इसमें डालने के लिए मैंने एक प्याज को बारीक काट लिया, अदरक का पेस्ट है, एक मिर्चा मैंने काट लिया है, थोड़ा सा धनिया पत्ता, नमक स्वाद अनुसार, गरम मसाला, हल्दी और लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट आप एक साथ भी ले सकते हैं। टू टेबल स्पून मैंने बेसन लिया है और एक अंडा और थोड़ा सा मैंने फ्राइड ऑनियन लिया है। तो सबको मैंने जितना सब कुछ रखा था एक प्लेट में, सब कुछ मैं चिकन में डाल दूँगी। मिर्चा, अदरक लहसुन का पेस्ट, धनिया पत्ता, नमक, गरम मसाला, हल्दी और जो फ्राइड ऑनियन है उसको भी थोड़ा सा ऑनियन, जो फ्राइड ऑनियन है उसको बचा कर रखेंगे, बेसन। और इसमें आपको एक अंडा भी डालना है। अंडा कंपलसरी है, अंडा से आपका जो पेस्ट है वो एक जगह इकट्ठा रहेगा और फैलेगा नहीं जब आप फ्राई करेंगे। तो इसको अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे और हमने मिक्स कर लिया है और इसका जो पेस्ट है वो बना लिया है। अब इसे हम गोल गोल कर लेंगे लड्डू टाइप में, छोटा छोटा। आप इससे बड़ा भी कर सकते हैं और इससे छोटा भी कर सकते हैं। मैंने ऐसे ही सारा कर लिया है। और तेल को रख देंगे गर्म होने के लिए। कढ़ाई में तेल डालेंगे और गर्म होने के लिए रख देंगे। जब गर्म हो जाएगा तो मीडियम फ्लेम पे कर देंगे और जो हमने बॉल्स बनाए हैं उसको डाल के फ्राई कर लेंगे। आपको इसको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है दोनों तरफ से मीडियम फ्लेम पे, ताकि अंदर से अच्छी तरीके से चिकन पक जाए। वैसे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बहुत ही जल्दी फटाफट बन जाता है। और ये ब्राउन, गोल्डन ब्राउन हो भी गया है, इसको मैंने छान लिया है। और ऐसे ही करके जो भी बाकी जो बॉल्स बचे थे उसको भी मैं छान लूँगी। बहुत कम टाइम में थोड़ा सा अलग डिश है, मुझे भी काफ़ी अच्छा लगा बना के। अब हम इसका कढ़ी बनाएंगे। तो सबसे पहले मैंने दालचीनी एक डाला है और एक छोटी इलायची और दो प्याज बड़े साइज़ के कटे हुए उसको मैंने काट के डाल दिया। उसको थोड़ा सा ब्राउन होने तक भूनेंगे।
और मसाले के लिए ये जो पेस्ट है, इसमें धनिया है, जीरा है, गोल मरीच है, अदरक है और लहसुन है और हरा मिर्च है। इन सबको मैंने पेस्ट बना लिया है। मिक्सचर में पीस सकते हैं, सिलवट लोड़ा में। इस मसाले को हम डालेंगे। इसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे टमाटर, टमाटर को भी डालेंगे, इसको मिक्स करेंगे। और इसके बाद इसमें वन टेबल स्पून हल्दी, नमक स्वाद अनुसार आपको जितना नमक पसंद है खाने में ज़्यादा कम, वन टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर और वन टेबल स्पून गरम मसाला पाउडर, सबको डाल के अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और इसको अच्छी तरीके से भूनना है जब तक ये अच्छी तरीके से भुना ना जाए। इसमें टू टेबल स्पून आपको दही ऐड करना है, प्लेन दही, इसमें कुछ मिक्स नहीं होना चाहिए। इसको भी दो मिनट के लिए ऐसे ही भून लेना है और इसके बाद इसमें हमें पानी डाल देना है। दही से एक अलग टेस्ट आएगा, अगर दही नहीं है आपके पास तो कोई बात नहीं, आप स्किप भी कर सकते हैं। इसके बाद मैंने पानी डाल दिया है, आपको थिक थोड़ा चाहिए या फिर थोड़ा सा ऐसे ही चाहिए पानी वाला तो ऐसे भी रख सकते हैं। तो जब पानी में मतलब जो कढ़ी है उसमें उबाल आ जाए अच्छी तरीके से, उसके बाद हम जो बॉल्स बनाए थे उसको डाल देंगे और इसको दस मिनट के लिए ऐसे मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। उसके बाद इसमें फ्राइड ऑनियंस को डाल देंगे और उसके बाद दो मिनट और पकाएंगे और उसके बाद इसमें हम धनिया पत्ता डालेंगे और गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और हमारा चिकन कोफ्ता बनके रेडी हो जाएगा। इसको ढक देंगे दो मिनट के लिए ऐसे ही। उसके बाद गर्मा गर्म खाने में ज़्यादा टेस्टी लगता है गाइस। और ये हमारा चिकन कोफ्ता बनके रेडी हो गया है। आप इसे चावल के साथ खा सकते हैं, आप चाहे तो इसे पराठा के साथ खा सकते हैं और आप इसे चाहे तो रोटी के साथ भी खा सकते हैं।
देखने में जितना यम्मी और टेस्टी लग रहा है, खाने में उतना ही यम्मी और टेस्टी होगा गाइस। तो इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कैसा बना था हमें, मतलब कैसा बना था कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कभी भी आप कमेंट कर सकते हैं, ट्वेंटी फोर आवर्स जब आपका मन करे कमेंट कर सकते हैं। तो बना के टेस्ट करके कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में या कोई भी रेसिपी मैं आप लोग के साथ शेयर कर सकती हूँ इस चैनल पे। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग या वीडियो में। Bye guys.